अगर आपकी qualification है बारवी पास गया फिर graduation और सपना देखते हो railway में job का तो railway लेकर आया आपके लिए बहुत शांदार vacancies सब्सक्राइब लेकर आगया है बहुत बड़ी खुश खबरी उन सभी बच्चों के लिए जो बारवी पास है या फिर graduation की हुई है उन्होंने किसी भी फिल्ट से कौन सी ये विकेंसी हैं क्या इसमें क्वालिफिकेशन है क्या इसमें एज क्राइटीरिया है क्या इसमें सेलेक आपने सुनी लिया होगा इंटी पीसी ने एनाउस कर दिया है कि एक्जाम कब होगा तो इसके बारे में जान ली जिए यह हमारी रेलवेस की जॉब हैं आप जानते ही इंडियन रेलवेस के लिए दो तरीके के बच्चों के लिए वेकेंसी निकाली गई हैं वेरियस आपको मिल जाएगा एज रिलेक्सेशन का यहां पर ग्रेड़ुएशन की हुई है आपने तो कौन सी पोस्ट आपके लिए अवेलेबल रहने वाली हैं इंडियन रेलवेस में एसम जीजी ट्रैफिक असिस्टेंट सीनियर कम टिकेट क्लर्क सीनियर टाइम कीपर जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस और कमर्शियल असिस्टेंट यह सारी पोस्ट इसमें एवेलेबल रहने वाली है ठीक है इसमें देखिए एज लिमिट थोड़ी बढ़ आधि और यह ऑफिशेल डेट हैं कैलेंडर यहां पर साइड में मैं शो कर दूँगा ओफिशल डेट सेंस दोस्तो जुलाई मंत में इसके रेजिस्टेंट शुरू हो जाएंगे मई चल रहा है जून केवल एक महीना लगबख दो महीने से भी कम समय है इसमें रेजिस्टें CBT2 यानि कि 2 written exam होंगे computer based test 2 होंगे इसके pre mains फिर होगा typing test कुछ post के लिए typing test होगा और document verification and medical फिर आपका होता ही है male और female all over India के student इसके लिए apply कर सकते हैं यहां पर देखिए आगे बात कर लेते हैं आप इसकी तैयारी शुरू कर दीजिए आज से ही क्योंकि आपको पता है जुलाइ से registration इसके शुरू हो जाएंगे यहां पर देखिए cbt1 में इसका examination pattern क्या रहने वाला है reasoning match जी के ना तो English आती ना Hindi आती इसमें यह बहुत बड़ा फायदा है 30 question इसके 30 question इसके 40 question इसके total marks 100 100 questions होंगे आपके और time मिलेगा आपको सबसे जाधा time इस exam में मिलता है गंटा 90 मिनट बाकी आप चाहे कोई सब एक्जाम उठालो उसके प्री में आपको 100 question 60 मिनट में करने होता है और यहां पर आपको 90 मिनट मिलते हैं करने के लिए नेगेटिब मार्किंग आपकी 0.25 है अब यहां पर देख लीजिए cbt2 यह cbt2 है दोस्तों जो second exam होगा इसको clear करने के बाद इसकी बारी आती है फिर reasoning math gk इसके 35 question इसके 50 question इसके 120 question होगे 120 मार्क से नेगेटिब मार्किंग मर्स 0.25 डेढ़ घंटा इसमें टाइम आपको मिल जाता है ठीक है दोनों के लिए करने के बाद आपका वही टाइपिंग टेस्ट होगा और document verification फिर आपकी जॉब यह पक्की हो जाएगी और माना जाता है NTPC Railways की सबसे अच्छी जॉब है दोस्तों ठीक है बच्चे इसके लिए पागल रहते हैं इंतजार में रहते हैं लास्ट ताइम जो निकली थी वेकिंसी 2019 में निकली थी अब पांस साल बाद 24 में जुलाइ के जाएगी और ग्लॉद